Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं TTML, TTML के बारे में। TTML एक्चुअल में टाटा टेली महाराष्ट्र लिमिटेड एक कंपनी है जो काफी टाइम से सुर्खियों में है और उसने काफी उछाल लिया था और उसके बाद में नीचे आया। Now everybody is thinking about कि इस कंपनी का क्या होगा, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि ये मल्टी बैगर है या नहीं है, इसका बिजनेस क्या है, everything we will detail discuss in detail. तो यहाँ पर सारी चीजें ध्यान से समझेंगे। और यहाँ सबसे पहले अगर बिजनेस की बात करें तो बिजनेस क्या है कंपनी का। Tata tele services Maharashtra limited is a provider of connectivity and communication solution for enterprise customers. तो यहाँ पर ये कनेक्टिविटी प्रोवाइडर हैं कंपनीज के लिए। सपोज एक कंपनी है, उस कंपनी ने इंटरनेट से रिलेटेड जितनी भी कनेक्टिविटी करानी है अपनी, वो सारी यहाँ से ये कंपनी फुल फ्लेज प्रोवाइड करती है और ये वायर्ड एंड वायरलेस दोनों तरीके से प्रोवाइड करती है। तो हम वायरलेस सर्विसेज भी ले सकते हैं और वायर वायर्ड सर्विसेज भी ले सकते हैं, मींस ऑप्टिक फाइबर केबल के थ्रू भी ले सकते हैं और वायरलेस भी ले सकते हैं। और company services include connectivity, collaboration, cloud security, internet of things and marketing solutions. तो यहाँ पर ये कनेक्टिविटी के साथ में, मींस इंटरनेट के साथ में जो एलाइड सर्विसेज हैं, जो स्मार्ट सर्विसेज हैं इंक्लूडिंग क्लाउड, तो वो भी यहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं। तो इनका जो मेन बिजनेस है वो ये है। अब बात करते हैं इसमें बिजनेस, तो बिजनेस तो यहाँ से ग्रोइंग बिजनेस है, उसमें कोई दो राय नहीं है, इट्स ग्रोइंग बिजनेस। सेकंड, ये टाटा ग्रुप है। टाटा ग्रुप में आ, अभी चीजें इंप्रूव हो रही हैं, चाहे वो आ, टाटा ग्रुप की किसी भी कंपनी की बात हो, तो बिजनेस अच्छा है, ग्रुप अच्छा है। अब बात करते हैं फाइनेंशियल्स की। फाइनेंशियल्स में सबसे पहले हम एक बार देखते हैं कि इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है। कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है 28,000 करोड़ रुपीस और इसकी बुक वैल्यू कितनी है? बुक वैल्यू निगेटिव है, मींस अभी कंपनी के पास एज सच अगर कंपनी को ही शट डाउन किया जाए तो कंपनी को कुछ नहीं मिलेगा, बल्कि कुछ जेब से देना ही पड़ेगा। जेब से इसलिए नहीं देना होता लिक्विडेशन के केस में, बड़ा सिंपल सा रीजन है, क्योंकि ये लिमिटेड कंपनी है और लिमिटेड कंपनी नेगेटिव में नहीं जा सकती, लेकिन बैलेंस शीट नेगेटिव में जा सकती है। तो यहां पर ये एक कॉज ऑफ कंसर्न है। प्रमोटर्स के पास 75% हिस्सेदारी है, ये एक पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन क्योंकि बुक वैल्यू नेगेटिव है तो एक बार हम इसकी बैलेंस शीट में जाते हैं और बैलेंस शीट में जाकर देखते हैं कि सिचुएशन क्या है, सिनेरियो क्या है। तो यहां पर पता चलता है कि कंपनी के पास यहां अपना पैसा कितना है, अपना पैसा है नेगेटिव 19,000 करोड़ रुपीस। तो यहां पर अपना पैसा तो नेगेटिव है, साथ में कंपनी ने दूसरों को 19,700 करोड़ रुपीस का कंपनी के ऊपर लोन भी है। यानी कि अगर इस सिचुएशन को देखें तो कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन पथेटिक है और this is one of the worst financials in any listed company of this size. तो यहां पर इससे बेकार कंडीशंस दूसरी जल्दी से किसी दूसरी कंपनी की मिलती नहीं है, जो सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी की सिचुएशन है। यानी कि ये सिचुएशन एक्चुअल में जो वोडाफोन आइडिया है उससे बहुत ज्यादा बेकार है और जितनी भी आप बेकार से बेकार कंपनीज ले आओ, इससे ज्यादा कंडीशंस खराब नहीं मिल सकती, खासतौर से उस कंपनी की जिस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन 28,000 करोड़ रुपीस हो। 28,000 करोड़ रुपीस मार्केट कैपिटलाइजेशन होना कोई मजाक बात नहीं है। It's a big big amount, it's a 4 billion dollar और 4 बिलियन डॉलर एक बड़ी अमाउंट होती है, वो हम सबको पता है। तो एक बार वापस से बैलेंस शीट में आते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें कंपनी के पास फिक्स्ड एसेट्स कितनी है, कंपनी के पास फिक्स्ड एसेट्स सिर्फ और सिर्फ 783 करोड़ रुपीस की हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि दूसरी कोई कंपनी आएगी और इसका लोन रिपे करेगी और जो इस कंपनी के पास फिक्स्ड एसेट्स हैं वो अपनी हो जाएंगे। आ, तो फिक्स्ड एसेट्स हैं ही कितने की, 783 करोड़ रुपीस की। और ऐसा भी नहीं है कि इनके पास कुछ ऐसा फॉर्मूला है जो फॉर्मूला इन, इस कंपनी को रातों रात अमीर बना देगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। Means there is nothing like that. तो यहां पर कंपनी के पास अपना पैसा कितना है, कंपनी के पास अपना पैसा 15 करोड़ रुपीस है। जस्ट 15 करोड़ रुपीस कंपनी के पास अपना पैसा है। और बोरोइंग का इन्होंने दूसरी कंपनीज का कितना देना है, 19,700 करोड़ रुपीस इन्होंने दूसरों का देना है। साथ में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो बोरोइंग है ये बोरोइंग कम नहीं हुई। इवन अगर हम सारे ही यहां पर नंबर्स देख लें, एवरी ईयर यहां पर बोरोइंग इनकी इंक्रीज हुई है। तो एक तो वो कंपनी होती है कि भाई 5 इयर्स पहले बोरोइंग कम थी, फॉर एग्जाम्पल जैसे हम जेपी पावर की बात करते हैं, रिलायंस पावर की बात करते हैं, या इस तरह की दूसरी किसी कंपनी की बात करते हैं, लेकिन यहां वहां पर बोरोइंग कम हुई है पिछले 4-5 साल में और सिचुएशंस अच्छी हुई हैं, जैसे स्टील कंपनीज के केस में हम बात करते हैं। लेकिन यहां पर क्या है, यहां तो बोरोइंग लगातार बढ़ी है और इन जो लेटेस्ट यहां पर बैलेंस शीट के नंबर्स हैं सितंबर क्वार्टर के, क्योंकि हाफ ईयरली बैलेंस शीट आती है, यहां पर 19,700 करोड़ रुपीस की बोरोइंग हो गई है, यानी कि 17,700 करोड़ रुपीस से बढ़कर 19,700 करोड़ रुपीस हो गई है। 2,000 करोड़ रुपीस की यहां पर बोरोइंग इंक्रीज हो गई है डिक्रीज होने के बदले। तो आ, इससे ज्यादा बेकार हालत मुझे दूसरी कोई नजर नहीं आती। फिक्स्ड एसेट्स कम हो गई हैं इंक्रीज होने के बदले, और जो सिचुएशन है, अपना पैसा कितना है, मींस कैश कितना है कंपनी के पास, 15 करोड़ रुपीस। अब ये तो हमारी यहां पर हालत बहुत ज्यादा खस्ता है। मींस ये कंपनी 28,000 करोड़ की आ, मेरे हिसाब से तो मैं मेरे पास वर्ड्स नहीं है कि कितनी बेकार बैलेंस शीट के इतनी ज्यादा वैल्यूएशन कैसे हो सकती है। आगे चल के क्या निकल कर आएगा किसी को नहीं पता, लेकिन करंट सिचुएशन ये है। उसके बाद में अगर हम यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करने लगे तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में लास्ट 12 क्वार्टर्स में कंपनी की रेवेन्यू नहीं इंक्रीज हुई, कोई रेवेन्यू में किसी भी तरह का इंक्रीमेंट नहीं है। बात आती है ऑपरेटिंग प्रॉफिट की, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 120 करोड़ है, लेकिन जो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट यहां पर 400 करोड़ रुपीस का कंटिन्यूअस है, तो यहां पर 380 करोड़ रुपीस का एक क्वार्टर का यहां पर इंटरेस्ट जाता है।
और रेवेन्यू यहाँ पर जो बचता है आफ्टर मेन एक्सपेंसेस, सेल्स में से यहाँ पर एक्सपेंसेस लेस करके क्या बचता है, यहाँ पर बचता है सिर्फ और सिर्फ 120 करोड़ रुपीस। तो जब 120 करोड़ रुपीस बचता है, उसमें से 385 करोड़ यहाँ पर इंटरेस्ट के चले जाते हैं, तो डेप्रिसिएशन की तो यहाँ कोई बात ही नहीं है। डेप्रिसिएशन तो तब आएगा जब कंपनीज के पास एसेट्स होंगी। कंपनीज के पास एसेट्स ही कितनी है, जस्ट 500 करोड़ रुपीस की है, यहाँ पर कितनी 783 करोड़ रुपीस की एसेट्स है, तो इतनी एसेट्स पर तो इतना ही डेप्रिसिएशन आएगा। यहाँ पर अगर हम जो इंटरेस्ट की बात कर रहे थे तो company is a loss making company consistently for last 11-12 quarters. और अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की बात करने लगे, then this company is a loss making company for last 11 years consistently, not even a single year जब ये प्रॉफिटेबल थी 2011 को छोड़कर, जब 50 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट था, और ये 50 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट भी सिर्फ और सिर्फ अदर इनकम की वजह से था, अदरवाइज नहीं था। तो इंटरेस्ट की कॉस्टिंग कैसे इंक्रीज हुई है? इंटरेस्ट की कॉस्टिंग यहां पर कंसिस्टेंटली इंक्रीज हुई है, और जो अभी इंटरेस्ट पे कर रहे हैं ये हाईएस्ट एवर ही है। लास्ट 5 ईयर से 1500 करोड़ रुपीस का इंटरेस्ट पे करते हैं एक साल का, और रेवेन्यू उसके अगेंस्ट कितनी होती है, 400 करोड़, 500 करोड़। तो ये 1000 करोड़ रुपीस का नेट लॉस है कम से कम, उससे ज्यादा लॉस आता है क्योंकि अदर लॉसेस भी बीच-बीच में यहां पर आते रहते हैं। अब इस तरह की सिचुएशन में तो फाइनेंशियल्स तो मैंने आपको बता दिए, यहां पर क्वार्टरली रिजल्ट्स भी बता दिए और आपको ईयरली रिजल्ट्स भी बता दिए। बैलेंस शीट पैथेटिक है, यहां पर कर्जा बढ़ता जा रहा है, लोन बढ़ता जा रहा है, एसेट्स कंपनी के पास है नहीं, अपना पैसा नेगेटिव में है, दोनों चीजें हैं यहां पर ध्यान से समझना। बैलेंस शीट की जब मैं बात कर रहा हूं, यहां पर अपना पैसा तो नेगेटिव में है, नेगेटिव, और बोरोइंग यहां पर बढ़ती जा रही है, अपना पैसा कम हो गया है, नेगेटिव में है, कम तो छोड़ो नेगेटिव में, और बोरोइंग भी है, बढ़ती जा रही है। यहां पर एसेट्स नाम, एसेट्स के नाम पर कंपनी के पास जीरो है, कैश के नाम पर यहां पर कंपनी के पास सिर्फ 15 करोड़ रुपीस है, एसेट्स सिर्फ 700 करोड़ रुपीस की हैं। जो यहां पर प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है, कंसिस्टेंटली लास्ट 11 ईयर से लॉस मेकिंग कंपनी है और क्वार्टरली रिजल्ट्स में लगातार लॉस है लास्ट 12 क्वार्टर से 11 क्वार्टर से। तो सारी चीजें एकदम से घटिया हैं, बिल्कुल बेकार हैं, बर्बाद हैं। उसके बाद में अब यहां पर हम बात करते हैं आ, चार्ट पैटर्न की, जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न है। टेक्निकल चार्ट पैटर्न क्या कहता है? टेक्निकल चार्ट पैटर्न में पिछले कुछ टाइम में जब ये डेली चार्ट पैटर्न हम देख रहे हैं, यहाँ पर डेली कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न देख रहे हैं, then this company was trading at two rupees. तो यहां पर दो रुपए का ये share price है जो चल रहा है, टू रुपीज का यहां पर प्राइस था, on an average three rupees का प्राइस था। थ्री रुपीज के प्राइस को यहां से इंक्रीज करते करते कहां तक लेकर गए, थ्री हंड्रेड रुपीज तक, यानी कि सौ गुना प्राइस हो गया। कितने टाइम में? Less than two years, less than two years सौ गुना प्राइस होना, ये बिना एक ऑपरेटर के और बिना या किसी एक मिशन के नहीं हो सकता। मींस बैलेंस शीट में तो सब कुछ बेकार है, बहुत घटिया है। और यहां पर जो ये कंपनी जब सौ गुना हो गई, इसका मतलब ये कंपनी कितने के आसपास थी? 300 400 करोड़ रुपीस के आसपास थी, 700 करोड़ रुपीस की एसेट्स थी, समझ में आता था, भले ही इनके पास नेगेटिव अपना बैलेंस हो और भले ही इनके पास इनको लोन इतना बड़ा देना हो, तो ये कंपनी उस प्राइस पर ट्रेड करती थी, समझ में आता था। लेकिन अभी यहाँ पर ये कंपनी 100 गुना हो गई बिना किसी रीजन के। एंड यहाँ पर मजे की बात देखो, मजे की क्या मतलब पागलपंती की बात देखो, a lot of people have bought it here. मेरे पास इतने मैसेजेस आते हैं, आश्चर्य बंसल जो मेरे फ्रेंड हैं, उनके काफी स्टूडेंट्स हैं, उनके पास बहुत सारे बहुत सारे मैसेजेस आते हैं कि आ, बंसल सर मैंने आ, और मेरे फादर ने ये 279 रुपीस पर इसका शेयर परचेज किए, बहुत सारे कितने 7 लाख रुपए लगाए और ये वापस से 144 आ गया, पैसे आधे रह गए, क्या करें। 279 पे उन्होंने परचेज किया, इट मींस उन्होंने बिल्कुल टॉप वाले दिन परचेज किया, क्योंकि जो सेकंड डे था, जो टॉप से लास्ट वाला डे था, तब भी 275 का प्राइस था एकदम टॉप पर, और वहां पर जाकर वो फंस गए। तो यहाँ पर कितने लोग फंसे हैं? यहाँ पर बहुत लोग फंसे हैं। अब टेक्निकल चार्ट पैटर्न ये कहता है कि भाई अब जिन लोगों ने यहां पर परचेज किया हुआ है, सबसे पहला तो मेरा क्वेश्चन ये है यहां पर परचेज क्यों किया? क्यों? क्योंकि यहां पर कोई टेक्निकल चार्ट पैटर्न है ही नहीं। विदाउट टेक्निकल चार्ट पैटर्न किसी भी चीज को परचेज करना अपने आप में एक मूर्खता है। दूसरा, जब तक बैलेंस शीट यहां पर आपको स्ट्रॉन्ग सिग्नल दे रही है कि बैलेंस शीट एक खस्ता बैलेंस शीट है, कुछ है ही नहीं। जहां तक बिजनेस की बात है, हम रोल मॉडल, बिजनेस मॉडल कुछ भी बना लें कि हम क्लाउड में हैं, हम इसमें हैं, हम हेल्थ केयर में हैं, नंबर्स कहां हैं, प्रॉफिटेबिलिटी कहां है, सेल्स कहां है, इंक्रीमेंट कहां है, आपकी बैलेंस शीट में यहां पर इंप्रूवमेंट कहां पर है, अपना पैसा कहां पर है, कर्ज बढ़ता जा रहा है, अपना पैसा नेगेटिव होता जा रहा है, एसेट्स आपके पास है नहीं, तो कौन से यहां पर दुनिया दिखाने की बात कर रहे हैं? वो दुनिया तो रिलायंस पावर ने जब 500 रुपीस का प्राइस था, आईपीओ आया था, तब भी दिखाए थे, जब उनके पास जीरो पावर प्लांट था, और जब आज की डेट में उनके इतने सारे पावर प्लांट ऑपरेशनल है, एवरीबॉडी इज फियरफुल। तो यहां भी सेम चीज है, जब ये स्टॉक प्राइस ऊपर चला गया तो हर किसी को लग रहा है कि कंपनी अच्छी हो गई है। एक चीज मेरी हमेशा याद रखना, कभी भी स्टॉक प्राइस के ऊपर जाने से कंपनी अच्छी नहीं होती और स्टॉक प्राइस के नीचे आने से कंपनी बेकार नहीं होती। ये गलती दुनिया करती है, समझदारी दिखाओ, यहां पर आपको ये गलती करने की जरूरत नहीं है। अब यहां पर चार्ट पैटर्न क्या बनता है? यहां पर चार्ट पैटर्न बनता है एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न, और बहुत ही neat and clean head and shoulder pattern है। यहां पर ये हमारा लेफ्ट शोल्डर है, ये हमारा हेड है और ये हमारा राइट शोल्डर है, और ये उसके बाद में इसी रेंज में यहां पर ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बड़ा सिंपल सा है कि अगर ऊपर से यहां से नीचे ब्रेक डाउन होता है तो जो ऊपर से नीचे तक का ये गैप है, हेड से लेकर नेक लाइन तक का गैप है, ये यहां पर सीधा सीधा नीचे आ जाएगा। और ये कितना आ सकता है? ये आ, जितने 142 पॉइंट्स का गैप है ना, ये इतना ही नीचे आ सकता है। बड़ी सिंपल सी बात है, क्योंकि आ, जितने पॉइंट्स होते हैं उतना ही नीचे आता है, और अगर वो उतना ही नीचे आता है तो इसका प्राइस 2.40 हो जाता है। तो यहां पर क्योंकि इसको सपोर्ट करने के लिए कौन है, इसको सपोर्ट करने के लिए कोई है ही नहीं। तो ये सिचुएशन में अगर हम इस कंपनी के चार्ट पैटर्न को, मीन्स ये एक ऐसी बात है कि कुछ चीज बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बिना सोचे समझे पैसे डाल दिया, दैट्स इट. उसके बाद कितना डाल दिया, जितने थे सारे के सारे डाल दिए। क्यों? क्योंकि ग्रीड आ गई कि इसमें पैसे बनेंगे, बहुत मोटे पैसे बनेंगे। मेरे हिसाब से इसमें पैसे बनते हुए कहीं नजर नहीं आते। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कभी भी कोई भी कंपनी, कोई भी यहाँ पर मैनेजर, कोई भी आ, कंपनी का की पर्सनल, यानी कि जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, प्रमोटर्स हैं या कोई भी है, अगर सिर्फ बातें करते हैं तो उस पर नहीं जाना चाहिए। वो बातें यहाँ पर बैलेंस शीट में नजर आनी चाहिए। अगर वो बैलेंस शीट में नजर नहीं आती तो हमें विश्वास करने की जरूरत है नहीं। यहां पर एक और पुरानी कहावत है कि in God I do believe but for everything else I need documents. तो यहां पर सेम चीज यहाँ हमारी एप्लीकेबल होती है कि आ, हमें बातों में विश्वास नहीं रखना, भगवान पे हमें विश्वास है, लेकिन जो ये बिजनेस एक्टिविटीज हैं इनके लिए हमें नंबर्स चाहिए, एक्चुअल नंबर्स चाहिए। तो मेरे हिसाब से पैथेटिक सिचुएशन है, कुछ भी नहीं है। अगर हम इसमें परसेंटेज वाइज भी फॉल को कवर करने लगे, यानी कि हमने यहाँ पर क्या किया, 142 पॉइंट्स का फॉल था तो 142 पॉइंट्स का फॉल यहां पर नीचे आता है, तो 142 के बाद तो इसमें बचेगा क्या, दो रुपए बचेंगे। लेकिन अगर हम इसको परसेंटेज वाइज भी देखने लगे कि परसेंटेज वाइज ये 49% का फॉल है, अगर हम सेम फॉल नीचे की तरफ देखने लगे तो कितना आएगा, तो भी 73 रुपीज आता है, यानी कि यहां से 50% तो और डाउन जाता है। और यहां पर सपोर्ट लेने के आ, क्या-क्या चांसेस हैं कि यहां पर ये सपोर्ट लेगा और यहीं से ऊपर चला जाएगा, मुझे तो कोई रीजन समझ में नहीं आता। और अगर उसके बाद भी ऊपर जाता है तो अगेन ऑपरेटर कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन बिजनेस वाइज और यहाँ पर फाइनेंशियल वाइज मेरे पास कोई रीजन नहीं है कि ये कंपनी 28,000 करोड़ रुपीस की मार्केट कैप रखे उस। लेकिन TTML के पास ऐसा क्या है, 28,000 करोड़ मेरी समझ से बाहर है। आप अपनी समझ लगाएंगे और अपनी समझ के हिसाब से काम करेंगे। मेरे कहने से यहाँ पर समझेंगे कि स्टॉक बाय करने से पहले कुछ दिमाग लगा लेना चाहिए हम सबको। ये मेहनत से कमाए हुए पैसे हैं, किसी से मिले हुए पैसे नहीं है। इस मेहनत से कमाए हुए पैसे को और ज्यादा बढ़ाने की हमारी जिम्मेदारी है, जिससे हमारा परिवार अच्छा हो सके और हम अपनी लाइफ में कुछ आगे बढ़ सकें। ध्यान से, समझ के, संभल के तब पैसे लगाने हैं। मजे करने का मतलब क्या है? मजे करने का मतलब है ऑफिस आवर से आके कुछ काम करना, ना कि टीवी देखना। मजे करने का रियल मीनिंग ये है, आके इस जिंदगी में कुछ करो और उस काम को अंजाम करने से जो सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन आती है वो मजे करना है। मजे करने का मतलब यहां पर खेलना कूदना नहीं है, कुछ कर दिखाने से है। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.